Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग इस तरह के आंकड़ों का बहुलक निकालना सीखेंगे और वह भी बहुत ही आसान तरीका से। तो दोस्तों, इसे अच्छे से सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आंकड़े दिए हुए हैं चार सात पाँच चार तीन चार तीन, ठीक है, और इसका बहुलक हमको निकालना है, ठीक है। तो बहुलक को इंग्लिश में Mod कहते हैं और बहुलक निकालने के लिए क्या करना होता है, तो जो भी यहाँ पर संख्या दिया हुआ है, जो भी आंकड़ा दिया हुआ है, उसमें जो भी संख्या अधिक बार आया होगा, अधिक बार रिपीट हुआ होगा, वही उसका बहुलक होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम पता करेंगे। सबसे पहले देखिए चार को देखते हैं कि चार कितना बार आया है। तो यहाँ पर देखिए गिनिए, एक बार, यहाँ पर दो बार, यहाँ पर तीन बार, तीन बार चार आया है तो यहाँ पर तीन लिख देंगे, यानी चार तीन बार आया है। उसके बाद देखिए सात को पता करते हैं कि सात कितना बार आया है। तो आप देख सकते हैं केवल एक ही बार सात आया है, तो हम यहाँ पर एक लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए पाँच को पता करते हैं कि पाँच कितना बार आया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें पाँच एक ही बार आया है, तो एक बार लिख दिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर तीन को पता करते हैं कि तीन कितना बार आया है। तो तीन देखिए यहाँ पर तीन, एक, एक और एक, दो, दो बार आया है, तो यहाँ पर दो लिख देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर चार सात पाँच और तीन, इसमें सबसे अधिक बार कौन आया है, तो आप देख सकते हैं कि चार तीन बार आया है, सात एक बार, पाँच एक बार और तीन दो बार आया है। तो सबसे अधिक बार चार ही आया है, तो चार इसका क्या हो जाएगा, जौन सबसे अधिक बार आएगा वही इसका बहुलक हो जाएगा। तो इस आंकड़े का बहुलक चार हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं दूसरा क्वेश्चन। तो यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है जिसमें आंकड़े दिया हुआ है, इतना आंकड़ा दिया हुआ है, ठीक है। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि इसमें कौन सबसे अधिक बार आया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एक कितना बार आया है। तो इसमें देखिए एक, एक, दो, दो ही बार आया है एक, तो यहाँ पर दो लिख देंगे। उसके बाद देखिए तीन कितना बार आया है, तो तीन के बारे में देखेंगे तो एक बार, यहाँ पर दो, तीन, तीन, यहाँ पर चार, चार बार आया है तो चार लिख दिए। उसके बाद देखिए चार को पता करते हैं चार कितना बार आया है, तो चार के लिए देखिए एक, यहाँ पर दो, दो बार आया है तो यहाँ पर दो लिख दिए। उसके बाद देखिए पाँच को पता करते हैं, सभी संख्या को पता करना है कि कौन कितना बार आया है। तो पाँच के बारे में देखेंगे तो पाँच एक बार, दो बार, दो ही बार आया है तो दो यहाँ पर लिख देंगे। पाँच तीन का यहाँ पर पता कर लिए हैं और तीन का भी आठ यहाँ पर है, तो आठ के बारे में देखते हैं तो आठ एक ही बार आया है तो एक लिख देंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसमें सबसे अधिक बार कौन आया है, तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन, तीन चार बार आया है, सबसे अधिक बार आया है, तो इसका बहुलक कितना हो जाएगा, तो तीन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुलक बहुत ही आसान तरीके से इस तरह के आंकड़ों का निकाल सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।